हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। आज मैं आपके लिए एक ऐसा बेस्ट पेनी स्टॉक जो है लेकर आया हूँ जो आपको काफ़ी ज़्यादा रिटर्न देगा शॉर्ट टर्म में भी as well as the long term में भी। तो आज हम जो उसके बारे में बात करेंगे जिसका नाम है urja global Ltd. यानी कि इसकी जो डिमांड है, इसका जो फ्यूचर है वो काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है। आज हम जो उसी के ऊपर बात करते हैं। तो चलते हैं सीधे वीडियो की तरफ। तो जैसे कि urja global Ltd जो कि पावर जनरेटर और पावर डिस्ट्रीब्यूशन का जो एक सेक्टर है, यानी कि इसका जो बिजनेस है मॉडल, तो हम इसका जो business model जो है इसका हम जो है वो भी देखेंगे। तो वीडियो को जो है एंड तक देखें, स्किप बिल्कुल भी ना करें। तो सबसे पहले अगर हम इसकी वैल्यू देखें तो करंट वैल्यू इसकी सात रुपये नब्बे पैसे है। तो इसके अगर हम fundamental एनालाइज करते हैं, सबसे पहले हम क्या है fundamental देखते हैं, इसके बाद हम financial एनालाइज करेंगे and then the most important is business model, ये कंपनी आखिरकार करती क्या है, इसका फ्यूचर है भी या नहीं। तो सबसे पहले हम जो है fundamental देखते हैं। तो जैसे कि कंपनी की जो मार्केट कैपिटल है वो है चार सौ चालीस पॉइंट उन्नीस करोड़, यानी कि स्मॉल कैपिटल है, स्मॉल मार्केट कैपिटल है। एंटरप्राइज वैल्यू जो है चार सौ चालीस पॉइंट दस करोड़, यानी इससे हमें ये पता चलता है कि इस कंपनी के पास जो डेप्ट है वो काफ़ी ज़्यादा कम है, यानी कि एक तरह से हम बोल सकें तो कंपनी जो है debt free है। तो हमको जो है इतना तो हमको पता होना चाहिए, मार्केट कैपिटल और एंटरप्राइज वैल्यू को देखकर ही हम जो है बता सकते हैं कि कंपनी के पास डेप्ट है या नहीं है। तो मार्केट कैपिटल अगर कंपनी की ज़्यादा है एंटरप्राइज वैल्यू से, इसका मतलब होता है कंपनी के पास डेप्ट कम है या कंपनी के पास डेप्ट नहीं है। अगर एंटरप्राइज वैल्यू ज़्यादा है मार्केट वैल्यू से, तो इससे हमें ये पता चलता है कि कंपनी के पास डेप्ट है। तो इन दो चीज़ों से ही हमें जो है पता चल जाएगा। तो नंबर ऑफ़ शेयर्स कंपनी के जो है पचपन पॉइंट बहत्तर करोड़ हैं। पी रेशियो कंपनी काफ़ी ज़्यादा है two hundred fifty seven point thirty three. तो पी रेशियो यानी कि काफ़ी ज़्यादा है price to earn. PV ratio जो है थ्री पॉइंट नाइनटीन परसेंट है, जो कि एक एवरेज है। फेस वैल्यू जो है कंपनी की वन रुपीज़ है। कंपनी जो है डिविडेंड देती नहीं है, लेकिन कंपनी प्रॉफिट में है। इसका मतलब ये नहीं है कि कम, कोई कंपनी जो है डिविडेंड नहीं देती है तो इसका मतलब हम ये समझ लें कि कंपनी जो है लॉस में है या कंपनी अच्छी नहीं है। तो कुछ कंपनियां वो होती हैं जो डिविडेंड नहीं लेती देती हैं, लेकिन वो कंपनी जो है प्रॉफिट में होती है। उसका पीछे रीज़न कंपनियां कुछ ये होता है कि या तो वो अपना प्रॉफिट को ग्रोथ में जो है लगा रही हैं, कंपनी ग्रोथ कर रही है अपनी, तो उसके लिए उसको प्रॉफिट को जो है यूज़ कर रही है अपनी ग्रोथ के लिए, तो इसलिए कंपनी डिविडेंड नहीं देती है। तो इसका रीज़न ये कोई हम जो है इसका नेगेटिव पॉइंट नहीं मान सकते इसका डिविडेंड अगर ज़ीरो है तो। बुक वैल्यू इस कंपनी की टू पॉइंट फोर एट है। कंपनी के पास कैश जो है ज़ीरो पॉइंट फोर्टी टू करोड़ है।
और जो कंपनी के पास डेप्ट है वो ज़ीरो पॉइंट थर्टी थ्री करोड़ यानी कि डेप्ट फ्री कंपनी है, कैश भी कंपनी के पास है। प्रमोटर्स होल्डिंग कंपनी के पास जो एवरेज है अगर हम देखें thirty one point ninety seven percent यानी कि thirty two approx promoters holding है, यानी कि एक एवरेज है। अर्निंग पर शेयर कंपनी का ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री पैसे। कंपनी की सेल्स ग्रोथ जो है इलेवन पॉइंट ट्वेंटी टू परसेंट यानी कि काफ़ी अच्छी है। रिटर्न ऑन इक्विटी एवरेज है one point two eight percent. Return on capital employed भी सही है कंपनी की one point seven nine percent. अगर हम प्रॉफिट ग्रोथ देखें कंपनी की तो twenty two point three eight percent company की प्रॉफिट ग्रोथ है। तो इसके बाद यहाँ पे आप जो है कंपेयर कर सकते हैं ऊर्जा ग्लोबल को इन कंपनियों के साथ। तो आप जो है चार्ट में भी देख सकते हैं सेल्स ग्रोथ जो है पाँच साल पहले सेल्स ग्रोथ जो है five four point three nine percent थी, जो कि तीन साल के बाद तीन साल में से seven point two nine percent हुई और आप एक साल में देख सकते हैं eleven point twenty two percent, यानी कि प्रॉफिट ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी कंपनी परफॉर्म कर रही है। और अगर हम देखें नीचे प्रमोटर्स होल्डिंग हमने देख लिया। अगर हम जो है देखते हैं इसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट, तो सबसे पहले हम जो क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात कर लेते हैं। तो क्वार्टरली रिजल्ट मार्च ट्वेंटी वन जो है ऊर्जा ग्लोबल का आ चुका है बहुत पहले ही। तो अगर हम जो है इसकी प्रॉफिट देखें आफ्टर टैक्स, तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो मार्च ट्वेंटी में था वो था ज़ीरो पॉइंट एट्टी फाइव करोड़, लेकिन मार्च जून ट्वेंटी में इसका जो प्रॉफिट है वो डाउन हो गया, फिर डाउन होता चला गया सितंबर में, फिर दिसंबर में कंपनी ने जो अपने प्रॉफिट को इंक्रीज़ करा और मार्च ट्वेंटी वन में थोड़ा सा डाउन हो गया है फिफ्टी फोर, यानी कंपनी जो है रेवेन्यू जनरेट कर रही है, प्रॉफिट में चल रही है। अब हम इसका जो पी एंड एल अकाउंट देखते हैं। तो कंपनी का जो पी एंड एल अकाउंट अगर हम मार्च नाइनटीन की बात करें तो नेट प्रॉफिट कंपनी का वन पॉइंट थर्टी टू करोड़ था, जो कि मार्च ट्वेंटी में कंपनी ने अपना बढ़ाकर वन पॉइंट सिक्सटी वन करोड़ यानी कि अपने प्रॉफिट को उसने कंपनी ने ग्रो करा है। तो इसका जो पी एंड एल अकाउंट भी काफ़ी अच्छा है। अगर हम कैश फ्लो देखें कंपनी के पास कि कंपनी के पास कुछ कैश है या नहीं है, तो कंपनी के पास जो मार्च नाइनटीन में हम कैश फ्लो देखें तो नेगेटिव में था। तो कंपनी ने ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करा है मार्च ट्वेंटी में और उसने जो अपने कैश फ्लो को पॉजिटिव कर लिया, यानी कि ज़ीरो पॉइंट थर्टी फाइव करोड़ रुपए कंपनी के पास कैश फ्लो है। तो अगर हम इसकी बात करें फंडामेंटल कंपनीज़ के, अगर हम देखें तो फंडामेंटल्स कंपनी के काफ़ी अच्छे हैं, क्योंकि कंपनी जो है प्रॉफिट में है लेकिन डिविडेंड नहीं दे रही है। तो इसका रीज़न हम जो है पॉजिटिवली हम ये देख सकते हैं कि कंपनी जो है ग्रोथ करेगी, अपने प्रॉफिट को जो है ग्रोथ में यूटिलाइज़ कर रही है। प्रमोटर्स होल्डिंग एवरेज है, sales growth, R O E, profit growth और आर ओ ई काफ़ी अच्छे हैं।
तो कंपनी का जो है Power sector कंपनी है। अगर हम अब हम जो है देखते हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है business model. तो सिर्फ fundamental और फाइनेंशियल स्टेटमेंट से देखकर ही हमें डिसाइड नहीं कर लेना चाहिए कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए। हमको जो थर्ड स्टेप जो होता है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, वो होता है कंपनी का business model, कि बिज़नेस किस टाइप का बिजनेस है कंपनी का। तो urja global Ltd से ही हमें पता चल रहा है उसके नेम से ही ऊर्जा, ब्राइटनेस, ब्राइट, लाइट। तो जो urja global Ltd है वो पावर कंपनी है, सोलर पावर कंपनी, जो कि जो है सनलाइट से जो है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करती है, यानी कि सोलर पैनल। और जो इस कंपनी के, और आपको पता ही है जो पावर सप्लाई की जो डिमांड है, फ्यूचर है, वो काफ़ी ज़्यादा है ग्रोथ में, यानी कि कम जो हमारी वो गवर्नमेंट है तीन लाख करोड़ रुपए जो है Power sector के लिए इस कम, कम वो गवर्नमेंट ने निकाले हैं। तो आप जो है समझ सकते हैं Power sector काफ़ी ज़्यादा जो है डिमांड में है और काफ़ी ज़्यादा इसके जो शेयर प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव होंगे। तो सबसे पहले हम इसकी वो देख लेते हैं कि कंपनी क्या करती है। तो कंपनी जो है थ्रू सनलाइट इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करती है, यानी कि सोलर एनर्जी पावर जनरेशन है। इसके प्रोडक्ट्स क्या क्या हैं, जैसे कि एक्टिवा कार और जो हम बोल सकते हैं ऑटो रिक्शा। तो यानी कि ये सारे electric cars, electric Activa Activa यानी कि जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो होती हैं वो सारी ये जो कंपनी के प्रोडक्ट्स हैं। और आपको पता ही होगा जो डिमांड आगे आपको पता ही होगा फ्यूचर क्या है। तो ये तो आपको पता ही होगा जो कार है वो इलेक्ट्रिक कार आने वाली है फ्यूचर में, उनकी जो डिमांड है काफ़ी ज़्यादा होगी। तो आप समझ सकते हैं कि इस कम इस urja global Ltd है कि इस कंपनी का कितना ज़्यादा जो है इम्प्रूवमेंट होगा, डेवलपमेंट होगा, कितना ज़्यादा इसकी जो सेल्स ग्रोथ होगी, कितना ज़्यादा इसका जो है कंपनी का फ्यूचर ब्राइट है, आप समझ सकते हैं। क्योंकि फ्यूचर में हमें हम जानते हैं कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आने वाली हैं और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए उसमें क्या होता है, सोलर पैनल ही यूज़ होंगे, क्योंकि थ्रू सनलाइट चार्ज होगी या हम इलेक्ट्रिसिटी के थ्रू जो है चार्ज करेंगे। तो उसके लिए सारा क्या चाहिए, यही जो है मटेरियल चाहिए जो ऊर्जा ग्लोबल प्रोवाइड कराती है। और इसके जो प्रोडक्ट हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं, सोलर इन्वर्टर जो आगे चल के बहुत ज़्यादा जो क्रेज़ में आ जाएंगे डिमांड में, सोलर वाटर पंप, यानी कि सब चीज़ जो है इलेक्ट्रॉनिकली हो जाएंगी, inverters, e rickshaw batteries, inverter battery, solar battery, ये सारी बैटरीज जो है हमारे इलेक्ट्रिसिटी व्हीकल्स में यूज़ होती हैं, तो वो सारी ये कंपनी प्रोवाइड करती है। और आगे आपको पता ही होगा कि हर एक कंपनी जो कार कंपनी है, व्हीकल्स कंपनी, वो इलेक्ट्रिक कार को जो है बनाएंगी, तो उसके लिए बैटरी चाहिए होगी और ये कंपनी जो है प्रोवाइड कराती है। तो आप समझ सकते हैं कितना ज़्यादा जो फ्यूचर इसका ब्राइट है। और अभी तो इसका जो प्राइस है वो आप चीज़ देख सकते हैं, कोई ज़्यादा नहीं है, आठ रुपये है। हम आठ रुपये लेके चलते हैं, अप्रॉक्स आठ रुपये है। तो इसका जो अगर आप अभी इन्वेस्ट करते हैं long term के लिए काफ़ी ज़्यादा आपको रिटर्न मिलेगा। आप जिस समझ लो मज़े आ जाएंगे अगर आपने इसमें इन्वेस्ट कर दिया तो।
आप जो अपनी खुद की भी जो है रिसर्च करें, मेरे अकॉर्डिंग जो है नहीं चलें, क्योंकि आपकी खुद की रिसर्च भी जो है मैटर करती है। तो ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और एंड बेल आइकन दबाएं और कमेंट में बताएं कि आपको जो है किस शेयर के लिए, किस कंपनी के जो को एनालाइज करके मुझे बताना है। आप जो है कमेंट में कंपनी जो है बता दें, उसी के ऊपर जो है मैं वीडियो ला दूंगा विद इन ट्वेंटी फोर आवर। तो भाई अब आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दें, मुझे भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए ऐसी वीडियो लाने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।